असाम के सीम हिमंत विश्व सर्मा अपने नए नए फैसलों को लेकर मशूर होते नजर आ रहे हैं। कभी वो पॉपुलेशन को लेकर बिल लाते हैं, तो कभी हिंदू के लिए लब जिहाद का बिल लाने की बात करते हैं। वहीं अब वो एक और बिल ला चुके हैं, जो की है कैटल बिल यानि मवेशी बिल। इसके मुताबिक अब राजे में हिंदू जैन बहुल इलाकों और इस धर्म के मंदिरों के पास गौमास यानि बीफ की बिक्री नहीं की जा सकेगी। सर्मा नहीं मवेशियों को मारने, खाने और परिवाहन को लेकर असम मवेशी संडरक्षन बिल सोमवार को विधान सवा में पेश किया। इस कानून का मकसद हिंदू, सिक और जैन बहुल इलाकों और धार्मिक स्थलों के 5 किलोमीटर के दायरे में गौमास बेचने पर प्रतिबंद लगाना है। मुखी मंतरी ने कहा है इस कानून का उद्देश्य, यह शुनिश्चित करना है कि उन एरिया में बीफ की बिक्री की अनुमती नहीं दी जाए, जहां मुखे रूप से हिंदू, जैन सिक और बीफ नहीं खाने वाले लोग रहते हैं, हाला कि कुछ धार्मिक अफसरों पर चौदा साल से ज्यादा हो, गाय या बच्छडे का वद्द तभी किया जा सकता है अगर वो अस्थाई रूप से अपाहेज है, आपको क्या लगता है यह कैटल भी लाना चाहिए, इस पर आपकी क्या राय है हमें कॉमेंट करकर जरूर बताए, अभी क्लेस व्यूटी में इ सब्सक्राइब करें, अथम न्यूज धन्यवाद